Hello students, I am Anjali Patel from Samarpan Gyan School. Today we are going to learn Hindi of class 8. In Hindi, we are going to study about the lesson number 3 बस की यात्रा जिसके लेखक है हरिशंकर परसाई। तो बच्चों, आज हम जानते हैं कक्षा आठ की वसंत भाग थ्री थ्री की लेसन नंबर थ्री बस की यात्रा, जिसमें बच्चों आज हम सीखेंगे कि लेखक अपने मित्रों के साथ बस में कैसे सफ़र करते हैं। यहाँ पर सिर्फ हम सफ़र के बारे में नहीं नहीं, परंतु कहीं ना कहीं हमारे समाज में चलती आई लालच मतलब कि मालिक यहाँ पर बस की हालत को देखते हुए भी उस हालत को नज़रअंदाज करते हुए लोगों की चिंता किए बिना वो धन को कैसे कमाया जाए, उस विषय में हम इस पाठ में सीखेंगे। तो बच्चों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें एक बस के चित्र का वर्णन किया गया है, जिससे हमें यहाँ पर बस की हालत हम देख सकते हैं कि यहाँ पर बस की जो हालत है वो कहीं ना कहीं बहुत बिगड़ी हुई है, जिसमें सफ़र करना भी हम नहीं सोच सकते हैं। पर चलो देखते हैं कि लेखक जब इस दिख रही बस में सफ़र कर रहे हैं तो उन्हें क्या अनुभव होता है, उसके बारे में जानते हैं। तो यहाँ पर अध्याय की शुरुआत कुछ इस तरह होती है। हम पाँच मित्रों ने तय किया कि शाम चार बजे की बस से चले। पन्ना से इसी कंपनी की बस सतना के लिए घंटे भर बाद मिलती है, जो जबलपुर की ट्रेन मिला देती है। सुबह घर पहुँच जाएँगे। हम में से दो को सुबह काम पर हाजिर होना था, इसलिए वापसी का यही रास्ता अपनाना ज़रूरी था। लोगों ने सलाह दी कि समझदार आदमी इस शाम वाली बस में सफ़र नहीं करते। क्या रास्ते में डाकू मिलते हैं? नहीं, बस खुद ही एक डाकिन है। तो बच्चों, पहले हम जानेंगे कि लेखक हमें पहले पैराग्राफ में क्या समझाना चाहते हैं। तो यहाँ पर लेखक और उनके पाँच मित्रों जो आपस में कुछ तय करते हैं कि उन्होंने क्या तय किया कि हम चार बस, चार बजे की बस में सफ़र करेंगे, और वो जो बस थी वो शाम को मिलने वाली थी, और यही बस हमें पन्ना से सतना तक पहुंचाएगी। मतलब कि ये जो शाम वाली बस के बारे में लेखक ने हमें बताया है, वही बस हमें पन्ना से उन्हें सतना पहुंचाने वाली थी। और उसके बाद सतना पहुंचने के बाद वहीं से उन्हें जबलपुर जाने की ट्रेन मिलेगी और वही ट्रेन उसे सुबह तक घर पहुंचा देंगे। मतलब कि यहाँ पर अगर लेखक अगर कंपनी के बस में सफ़र नहीं करेंगे तो शायद वो समय पे अपना कंपनी का काम भी ख़त्म नहीं कर पाएंगे और इसी के कारण वो घर पे समय पर पहुंच भी नहीं पाएंगे, जिसके लिए यहाँ पर लेखक और उनके पांच मित्रों ने तय कर लिया कि आज हम शाम के चार बजे की बस में सफ़र करेंगे और ये बस हमें पन्ना से सतना तक लेके जाएगी और वहाँ जाकर हमें घंटे भर के बाद जबलपुर की ट्रेन मिल जाएंगे, तो हम आसानी से अपना काम कर सकते हैं। और इतना ही नहीं, यहाँ पर उनके पांच मित्रों में से दो मित्रों को कंपनी के काम के लिए सुबह हाजिर होना था। अगर वो शाम की बस को नहीं पकड़ेंगे तो शायद वो सुबह कंपनी के काम के लिए हाजिर नहीं हो पाएंगे। और इतना ही नहीं, जब लेखक और उनके पांच मित्र इस बस में सफ़र कर रहे थे, मतलब कि सफ़र करने की तैयारी में जुटे हुए थे, तब उनके कंपनी में काम करने वाले कार्यकर्ता ने यहाँ पर लेखक और उनके मित्र को कुछ सलाह दी। और वो क्या सलाह दी कि समझदार आदमी, कि जो समझदार आदमी होते हैं वो शाम वाली बस में सफ़र नहीं करते हैं। तो बच्चों, हम ये चित्र में भी देख सकते हैं कि ये जो शाम वाली बस है वो कहीं ना कहीं उसकी जो हालत है वो दूसरी बस से बहुत, बस के हालत से बहुत बिगड़ी हुई है, जिसके लिए यहाँ पर उसके मित्र, मतलब कि उसके साथ काम करने वाले कार्यकर्ता, लेखक और उनके पांचों मित्रों को समझा रहे हैं कि जो समझदार आदमी होते हैं वो ये शाम वाली बस में सफ़र नहीं करते हैं। और तभी लेखक को विचार आया कि यहाँ पर कार्यकर्ता ऐसे क्यों बोल रहे हैं, जिसके लिए लेखक ने प्रश्न भी किया, क्या रास्ते में डाकू मिलते हैं? मतलब कि लेखक का सोचना ये था कि हम जिस रास्ते में सफ़र कर रहे हैं शायद वो रास्ते में डाकू तो नहीं मिलते। पर उसके बाद कार्यकर्ता ने उसे उत्तर दिया कि रास्ते में डाकू तो नहीं मिलते, क्योंकि ये जो बस है वो कहीं ना कहीं डाकिन के समान ही है। उसके बाद देखो बच्चों क्या बोला गया है।
बस को देखा तो श्रद्धा उमड़ पड़ी। खूब वयोवृद्ध थी, सदियों के अनुभव के निशान लिए हुई थी। लोग इसीलिए इससे सफ़र नहीं करना चाहते हैं कि वृद्धावस्था में इसे कष्ट होगा। यह बस पूजा के योग्य थी, उस पर सवार कैसे हुआ जा सकता है? तो बच्चों, यहाँ पर लेखक ने वो जो प्रश्न पूछा था कि क्या ये रास्ते में डाकू मिलते हैं, पर कार्यकर्ता ने कहा था क्योंकि ये जो बस है वो कहीं ना कहीं डाकू नहीं मिलते रास्ते में, पर यही बस खुद ही एक डाकिन है। तो यहाँ पर जब हम दूसरे पैराग्राफ को जानते हैं तो हमें यह पता चलता है कि ये जो सब बातें हुई है कार्यकर्ता और लेखक के बीच में, उससे पहले लेखक ने इस बस की हालत को नहीं देखा था, मतलब कि इस बस को नहीं देखा था। और जब लेखक और उनके पांच मित्र जब उस शाम वाली बस को देखते हैं तो तब उन्हें उसके मन में श्रद्धा उमड़ पड़ती है। और क्यों श्रद्धा उमड़ पड़ती है? क्योंकि ये जो बस की हालत है वो कहीं ना कहीं वयोवृद्ध, मतलब कि हम बोल सकते हैं वृद्ध के समान हालत थी। इतना ही नहीं, ये क्यों वृद्ध के समान थे? क्योंकि कहीं ना कहीं यह बस कंपनी की शुरुआत से चली आ रही है, जिसके लिए वो बस के साथ बहुत सारे अनुभव के निशान लिए हुए हैं कि अगर पहले से यही बस चलती आ रही है तो उनके बस में कितने सारे कार्यकर्ता ने सफ़र किया होगा। जिसके लिए यहाँ पर यह भी बोला गया है कि यह जो बस है वो सदियों के अनुभव के निशानों को लेते हुए चल रही थी। और इतना ही नहीं, इससे सफ़र नहीं करना चाहते कि यहाँ पर अभी के जो लोग कार्य करता है वो इस बस में सफ़र नहीं करना चाहते। इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पर कार्यकर्ता को बस में सफ़र करने की इच्छा नहीं है, पर यहाँ पर उसकी हालत को देखकर यहाँ पर कार्यकर्ता उसमें सफ़र नहीं करते, क्योंकि यहाँ पर बस को वो कष्ट देना नहीं चाहते। अगर हम उस बस में बैठ भी गए तो शायद ये बस की हालत जो है, जो दिखने में जैसी बस दिख रही है, वो कहीं ना कहीं और हमें कुछ ना दिखा दे। इसीलिए बोला गया है कि यह बस है वो सफ़र करने के लायक नहीं, पर ये पूजा के लायक है। उस पर सवार कैसे हुआ जा सकता है? उसके बाद बस कंपनी के एक हिस्सेदार भी उसी बस से जा रहे थे। हमने उनसे पूछा, यह बस चलती भी है? वह बोले, चलती क्यों नहीं जी, अभी चलेगी। हमने कहा, वही तो हम देखना चाहते हैं, अपने आप चलती है या जी और कैसे चलेगी?
उसके बाद जब लेखक उनके पांच मित्र जब बस के नज़दीक जाते हैं तो वहाँ पर उसे कंपनी के हिस्सेदार कि यह जो हिस्सेदार है वो शाम वाली बस में दैनिक में रोज़ या रोज़ वो वहाँ से सफ़र करते थे, जिसके लिए लेखक ने जानने की कोशिश की, चलो ना इस बस के बारे में कुछ जानकारी निकाली जाए, जिसके लिए पहले लेखक वो हिस्सेदार से बात कर रहा है, जिसमें लेखक कहते हैं यह बस चलती भी है। मतलब कि पहले लेखक ने वो हिस्सेदार से कहा कि यह जो बस दिख रही है वो चलती भी है क्या? तो उसके बाद हिस्सेदार ने क्या कहा, हाँ ना, चलती क्यों नहीं, अब भी चलेगी। मतलब कि ये जो बस है वो चलती ही है। इतना ही नहीं, लेखक ने वापस उसे पूछा, पूछने की तरीके से उसने कहा वही तो हमें देखना है। मतलब कि कहीं ना कहीं लेखक के मन में शंका है कि यह बस चलती भी होगी या नहीं चलती है। उसके बाद अपने आप ही चलती है। मतलब कि उसके बाद हिस्सेदार ने वापस से उनका उत्तर दिया, यह बस है वो अपने आप चलती है। तो उसके बाद लेखक ने वापस प्रश्न किया, कैसे चलेगी? मतलब कि कहीं ना कहीं लेखक के मन में शंका जाग रही है। तो बच्चों पहले क्या होता है यहाँ पर कि जो हिस्सेदार है वो बस में रोज़ वहाँ पर सफ़र करते हैं, जिसके लिए लेखक ने उस बस के बारे में जानकारी निकाली, जिसके लिए पहले लेखक ने हिस्सेदार से पूछा कि यह बस चलती भी है कि नहीं। मतलब कि लेखक को जानना था कि ये बस जैसी दिख रही है, लेखक को नहीं लगता कि ये बस चलेगी, जिसके लिए वो हिस्सेदार से पूछता है। तो हिस्सेदार क्या कहता है, यह बस चलती नहीं, वो अब भी चलेगी। मतलब कि आप देखते जाओ ये बस चालू भी होती है। उसके बाद लेखक वापस से अपने मन में बोलता है, मुझे यही तो देखना है कि बस चलती है कि नहीं चलती है। उसके बाद उसकी बातों को कहीं ना कहीं हिस्सेदार सुन लेता है और जिसके लिए उसे उत्तर में क्या मिलता है, हाँ जी अब भी चलेगी, देखो कैसे चलती है। उसके बाद बस चालू हो जाती है। गजब हो गया, ऐसी बस अपने आप चलती है। मतलब कि यहाँ पर जैसा बोला गया वैसे यहाँ पर लेखक ने उत्तर दिया, गजब है भाई, ऐसी बस भी चलती है। मतलब कि बच्चों यहाँ पर आप बस की हालत देख सकते हो कि बस चलेगी भी कि नहीं, उसकी भी शंका शायद हम देखते तो हमारे मन में भी वही आता। उसके बाद हम आगा पीछा करने लगे। डॉक्टर मित्र ने कहा, डरो मत, चलो बस अनुभवी है, मत नई नवेली बसों से ज़्यादा विश्वसनीय है, हमें बेटों की तरह प्यार से गोद में लेकर चले। कि जब लेखक और उनके मित्र जब बस में अंदर चले गए तो यहाँ पर डॉक्टर ने लेखक और उनके मित्रों से कहा कि आप डरो मत, इस बस से डरने की ज़रूरत नहीं है, ये बस मेरे लिए अनुभवी है। अनुभवी मतलब कि डॉक्टर उसमें बार बार सफ़र कर चुके हैं। जितना हम नई नवेली दुल्हन के ऊपर विश्वास नहीं करते पहले बार में, कहीं ना कहीं ये इससे भी ज़्यादा विश्वसनीय है। और इतना ही नहीं, यह बस है वो आपको अपने बेटे के समान गोद में बैठकर लेके जाएगी। मतलब कि डॉक्टर के उत्तर को जानकर शायद लेखक के मन को थोड़ी शांति मिली होगी। हम बैठ गए। जो छोड़ने आए थे वह इस तरह देख रहे थे जैसे अंतिम विदा दे रहे हो। उनकी आंखें कह रही थी, आना जाना तो लगा ही रहता है, आया है सो जाएगा। राजा रंग फकीर, आदमी को कुछ करने के लिए एक निमित्त चाहिए। मतलब कि यहाँ पर जब हम इस बस में बैठ गए तो हमारे दूसरे जो कार्यकर्ता थे वो हमें छोड़ने आए थे और उनके चेहरे को देखकर लेखक और उनके मित्रों को ऐसा लगा जैसे हमारे कार्यकर्ता अपने मन में ऐसे सोच रहे हैं कि कहीं ना कहीं ये वापस आएंगे ही नहीं। और यहाँ पे मनुष्य का क्या है, वो तो आता जाता रहता है। आज किसी ने जन्म लिया तो कहीं ना कहीं वो उसकी मृत्यु भी हो जाएगी। जैसे आज कोई राजा है तो कल रंक बन जाएगा। मतलब कि ये तो सिर्फ निमित्त के मात्र है। इंजन सचमुच स्टार्ट हो गया, ऐसा जैसे सारी बस इंजन हो और हम इंजन के भीतर बैठे हो। कांच बहुत कम बचे थे, जो बचे थे उनमें हमें बचाना था। हम फौरन खिड़की से दूर सरक गए। इंजन चल रहा था, हमें लग रहा था कि हमारी सीट के नीचे इंजन है। कि यहाँ पर बाद में क्या होता है कि बस सच में स्टार्ट हो गई और स्टार्ट होने के बाद जैसे बस स्टार्ट हुई वैसे पूरी बस हिलने लगी। यहाँ पर लेखक को ऐसा अनुभव हुआ कि हम शायद इंजन के ऊपर तो नहीं बैठे हैं। और इतना ही नहीं, यह जो बस है जिसमें कांच बहुत कम बचे थे और वो जो बचे हुए कांच थे उनकी भी हालत अच्छी नहीं थी। और वो देखकर लेखक और उसके मित्र जो खिड़की के पास बैठे थे वो कहीं ना कहीं वहाँ से सरक गए। उसके बाद और जैसे बस स्टार्ट हुई तो ऐसा लग रहा था कि इंजन के ऊपर ही सीट होगी। बस सचमुच चल पड़ी और हमें लगा कि यह गांधी जी के असहयोग और सविनय अवज्ञा आंदोलनों के वक्त का अवश्य जवान रही होगी। उसे ट्रेनिंग मिल चुकी होगी। हर हिस्सा दूसरे असहयोग कर रहा था। पूरी बस सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौर से गुजर रही थी।
सीट का बॉडी से असहयोग चल रहा था। कभी लगता सीट बॉडी को छोड़कर आगे निकल गई हो, कभी लगता सीट को छोड़कर बॉडी आगे भागी जा रही है। आठ दस मील चलने पर सारे भेदभाव मिट गए। यह समझ में नहीं आता था कि सीट पर हम बैठे हैं या सीट हम पर बैठी है। तो बच्चों, यहाँ पर इस बस की हालत को देखकर लेखक को यहाँ पर दो किस्से याद आ रहे हैं। एक जो किस्सा है जो गांधी जी का असहयोग आंदोलन और दूसरा जो किस्सा है वह सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो बच्चों, पहले हम यह जानते हैं कि स असहयोग आंदोलन मतलब क्या हुआ था कि यहाँ पर जब गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किया था तो पहले यहाँ पर इंडियन पीपल मतलब कि यहाँ पर देश के लोगों ने उन्हें कोई सहयोग नहीं दिया था। पर जैसे जैसे गांधी जी अपने आंदोलन को लेकर खुद आगे बढ़ रहे थे कि उसका नेतृत्व करके आगे बढ़ रहे थे, उसके बाद पश, उसके पश्चात बाकी सबने उसे सहयोग दिया था। तो कहीं ना कहीं बस की हालत भी ऐसी थी कि जैसे बस स्टार्ट हुई तो पहले ये सब असहयोग मतलब कि सीट है, वहाँ पर कांच है, वो कहीं ना कहीं उसे सहयोग नहीं दे रहे थे। उसके बाद हमें और एक घटना के बारे में बोला गया है और वो है सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो बच्चों, क्या आप जानते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन में क्या हुआ था? तो यहाँ पर सविनय सविनय अवज्ञा आंदोलन में यहाँ पर गांधी जी ने अंग्रेज़ों ने नमक के ऊपर जो टैक्स लगाया था, जिसके विरोध में गांधी जी ने आंदोलन किया था। और उसी वक्त हमारे देश में जाति भेद, धार्मिक संप्रदाय ऐसे बहुत सारे कारण थे जो कहीं ना कहीं हमारे देश को तोड़ने का काम कर रहे थे। परंतु उस समय गांधी जी ने अपने नेतृत्व को नहीं छोड़ा। तो कहीं ना कहीं यह बस है, उसके जो ड्राइवर है वो कहीं ना कहीं गांधी जी के समान लग रहे हैं। जिसे हम बोल सकते हैं कि गांधी जी ने कुशल ड्राइवर की भांति सभी को एक करने का प्रयास करके दांडी यात्रा कर समुद्र तट पर नमक बनाकर अंग्रेज़ों को सबक सिखाया था। कहीं ना कहीं यह जो ड्राइवर है वो यहाँ पर गांधी जी का नेतृत्व करते हुए यह सभी यात्रियों को वो अपनी जगह पर पहुँचा के रहेगा। तो बच्चों, आज हमने पृष्ठ चौदह और पंद्रह के आधे हिस्से को जाना कि लेखक इस बस के बारे में क्या जानते हैं। तो बच्चों, कल हम यह जानेंगे पृष्ठ पंद्रह का चित्र के नीचे दिए गए हिस्सों को, के चित्र के नीचे हमें जो पैराग्राफ दिया गया उसके बारे में हम चर्चा करेंगे और उसमें हम यह जानेंगे कि जब लेखक इस बस में आके सफ़र करते हैं तो उसे कौन-कौन से खट्टे मीठे अनुभव होते हैं। धन्यवाद।